जय हिंद, जय गैलवे। आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे और जहाँ भी होंगे मस्त होंगे। आज की ट्रेनिंग सेशन में आप सभी का हम स्वागत करते हैं, अभिनंदन, वेलकम करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं अपना परिचय देना चाहूँगा। मेरा नाम abdulhalim है और मैं राज्य बिहार का रहने वाला हूँ। <clears throat> और इस बिजनेस में मुझे पिछले तेरह साल से मैं लगातार इस बिजनेस से जुड़ा हुआ हूँ। और जब मैं इस बिजनेस में आया था तो मेरे मन में बहुत सारे सवाल थे, बहुत सारे क्वेश्चन थे, क्योंकि मैं इस बिजनेस में आने से पहले बैंक की जॉब कर रहा था, बैंक में जॉब कर रहा था। जब उसको छोड़ के जब मैं गैलवे बिजनेस को स्टार्ट किया तब मेरे इस मन में बहुत सारे सवाल थे, क्या होगा, ये कंपनी चलेगी नहीं चलेगी, इस तरह मन में हर किसी के सवाल होते हैं। इसका फ्यूचर क्या है, इसका क्या आगे क्या होने वाला है, चलेगी नहीं चलेगी, इस तरह के क्वेश्चन हमारे माइंड में थे। क्योंकि मैं मुंबई में बैंक में जॉब कर रहा था और उसको छोड़ के आना और इस काम को शुरू करना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। लेकिन दोस्तों, जब मैं इस बिजनेस में आया, ट्रेनिंग लिया और सीखा, तो मुझे इस बात पर विश्वास हुआ कि ये भविष्य में ये बिजनेस चलने वाला है, आगे लाइफ टाइम है, आगे हम बेस्ट कर सकते हैं। इस बिजनेस के तहत हम अपनी फ्यूचर को बना सकते हैं। और जिस ट्रेनिंग को मैं आज लेने आ रहा हूं और जिस ट्रेनिंग की मैं शुरुआत करने वाला हूं, आप पूरी ट्रेनिंग को गौर से सुनिएगा, समझिएगा, क्योंकि ट्रेनिंग का पोस्टर तो आपने देख ही लिया है। तो ट्रेनिंग का पर्पस जो है पूरा जो आपको मतलब समझ में आएगा कि इसमें, इस बिजनेस में हमारे मन में जो भी सवाल है वो क्लियर हो जाएगा दोस्तों। और मैं अपना एक्सपीरियंस के तहत भी मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको बेहतर से बेहतर बता सकूं, क्योंकि जिस ट्रेनिंग को आप लेने आए हैं आपने शायद कहीं ना कहीं दो बार, चार बार, दस बार ले चुके होंगे। बिल्कुल आप सीखे होंगे साइकोलॉजी ट्रेनिंग, आप बहुत बार अपलाइन से सीखे होंगे, बट दोस्तों हर किसी का अंदाज, हर किसी का तरीका अलग होता है, हर किसी का एक्सपीरियंस अलग होता है। मैंने इस बिजनेस को आज चौदह साल चल रहा है मेरा, इस बिजनेस को करते हुए तेरह साल हो चुका है, तो कहीं ना कहीं मुझे तेरह साल का एक्सपीरियंस है। तेरह साल से मैंने इस बिजनेस को लगातार देखा हूं और इस साइकोलॉजी ट्रेनिंग को देखा हूं, समझा हूं, और इस ट्रेनिंग से मैंने खुद कामयाब तो हुआ ही हुआ, बड़े सारे लोगों को इस ट्रेनिंग के माध्यम से मैंने लोगों को समझाया और जो समझा वो कामयाब भी हुआ। तो आप समझने की कोशिश करना, मैं अपने तरीके से आपको बेहतर से बेहतर बताने की प्रयास करूंगा। तो दोस्तों आप इस ट्रेनिंग को गौर से सुनना और समझना और एक एक चीज नोट करना। मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूं।
जैसे आपने नाम देखा psychology of the guest and future of direct selling sales marketing, ठीक है, यानी मेहमान की मानसिकता को दूर करना। आप हमारे इस बिजनेस में आप देखे होंगे, जो भी नए लोग आते हैं उनकी मानसिकता, बड़े सारे सवाल होते हैं। जैसे मैंने आपको भी बताया, मेरे मन में भी बड़े सारे सवाल थे, बड़े सारे डाउट था, बड़ी सारी चीजें थी। मैंने जब प्लान देखा, बिजनेस पोजीशन को देखा, बीसी को देखने के बाद मेरे मन में भी बड़े सारे सवाल पैदा हुए, क्या मैं जॉब को छोड़ूं, ना छोड़ूं, या मैं जॉब कंटिन्यू करूं। मेरे लिए जॉब छोड़ना मुश्किल है, आसान नहीं था, क्योंकि बहुत मुश्किल से मेरी जॉब लगी थी बैंक में, इसलिए मेरे लिए बहुत सवाल थे इसमें। अब यहाँ पर आप देखिए, उन सारे सवालों का जवाब साइकोलॉजी में मिलता है। इस क्लास को हमारे डायरेक्टर साहब ने दो भागों में बांटा है दोस्तों। पहला जो psychology of the guest, future of direct sale marketing. अब साइकोलॉजी क्या है, देखिए, मनोवैज्ञानिक साइकोलॉजी का मतलब होता है मन और लॉजिक मतलब विज्ञान, दोनों को मिलाकर साइकोलॉजी होता है, यानी हिंदी में मनोवैज्ञानिक, मनोविज्ञान कहते हैं दोस्तों। तो साइकोलॉजी किसे कहते हैं? किसी दूसरे व्यक्ति के शरीर के हाव भाव को देखकर उसके मन की बातों को जान लेना, उसे ही साइकोलॉजी कहा जाता है। जैसे कोई परेशान है, कोई उदास है, आप शकल देख के पहचान लेते हैं, इसी को बोलते हैं साइकोलॉजी, ठीक है। जैसा कोई व्यक्ति उदास होता है तो हम उसे बिना मिले या पूछे दूर से ही देखकर समझ जाते हैं कि जरूर उसको कोई परेशानी है या उसके घर में कोई दिक्कत परेशानी होगी, किसी बात को लेकर दुख है, तब वो उदास होता है। वहीं किसी को खुश या उसके घर में खुशी मनाते देखते हैं तो पता लग जाता है कि उसकी कहीं, कहीं ना कहीं उसके घर में किसी की शादी या बच्चा जन्म लिया है, इसलिए वो खुश है, खुशी मना रहे हैं, कोई तो कारण होगा। हमारे कंपनी डायरेक्टर साहब ने जब इस कंपनी की शुरुआत की थी तो उन्होंने 10 लोगों का रेशियो लिए थे और उन 10 लोगों में से एक लोग खामोखा होते हैं, 3 सलाहकार और 6 डायरेक्ट ज्वाइनिंग वाले, जो डायरेक्ट फैसला लेते जीवन में कुछ कर गुजरने का। सबसे पहले खामोखा को सम-, समझिए।
जो इंसान बड़े से बड़े और अच्छे से अच्छे कामों में छोटी से छोटी कमियों को या खामियों को क्या निकाल लेते हैं, उसे खामोखा कहते हैं। जैसे उदाहरण एग्जाम्पल शादी का फ़ंक्शन के बारे में दूसरी बात यह है कि जब आप बड़े चाव से अपना पैसा लगाकर बाज़ार जाकर अपने मनपसंद का कपड़ा खरीदते हैं और जब उसी कपड़े को पहनकर जब घर से बाहर निकलते हैं तो रास्ते में आपका कोई ना कोई दोस्त मिल जाता है। तो बोलता है कि अरे भाई, ये कौन सा कपड़ा पहन, पहने हो? तुम पर बिल्कुल ही अच्छा नहीं है। अगर कहता है तो चलता तुमको कपड़ा दिवाले, दिलवाने के लिए मेरे चाचा जी के दुकान में बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा कपड़ा था वहाँ पर। आप उसकी बात को नजरअंदाज करके जब आप आगे बढ़ते हैं तो फिर से आपको दो तीन लोग मिलता है या दो तीन दोस्त मिलता है। फिर वो भी आपको कपड़े की बुराई करता है। तो दूसरे की कमी बताते, बताने से आप अपने कपड़े को जो बड़े चाव से खरीदे थे, यानी चाहत से खरीदे थे, पहनने के लिए उसको खोलकर अलमारी में रख देते हैं और कहते हैं, फिर कभी इस कपड़े को नहीं पहनूँगा। आप हमको ये बात बताइए कि आप दूसरे के लिए जीते हैं या अपनों के लिए जीते हैं? जब आप इस काम को कर रहे हैं, जब आप जानते हैं कि ये काम हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, ये बिज़नेस कितना इंपॉर्टेंट है, कोई अगर बोलता है ये कंपनी ठीक नहीं है, अच्छी नहीं है, बेकार कंपनी है, इसमें लोग कामयाब नहीं होते हैं, और जितने जोश और एनर्जी के साथ आप इस काम को शुरू किए थे और आप उसी अंदाज से ही खत्म कर दिए, बंद कर दिए काम को। आप बताइए, इस दुनिया में जीने के लिए आए अपने लिए या लोगों के लिए? कामयाब बनने के लिए आप आए अपने लिए कि लोगों के लिए? दोस्तों, आप अपने लिए जीते हैं, अपने लिए कामयाब बनते हैं। इसलिए दुनिया की बात को मत सुनिए, क्योंकि खामोखा लोग हर जगह पे, हर क्षेत्र में, हर समाज में, हर गाँव में, हर मोहल्ले में, हर कस्बे में मौजूद है खामोखा लोग, जो खुद तो कुछ करता नहीं है मगर दूसरों की कमियाँ ढूँढने में आगे रहता है। दोस्तों चलिए, अब ये खामोखा की बात हो गई, अब सलाहकार की बात करते हैं। सलाहकार किसी काम के बारे में जानकारी देना या लेना, उसे सलाहकार कहते हैं। दोस्तों, सलाह लेना अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है। सलाह लेना अच्छी बात भी है और बुरी बात भी है। आइए उदाहरण के तौर पर हम समझते हैं कि उदाहरण से आप राम पिता से सलाह लेता है, श्याम पत्नी से, मोहन दोस्त से।
अब राम पिता के सर सलाह क्या लेता है, देखिए। राम जब सेमिनार को देखकर जब बाहर निकलता है तो बहुत खुश होता है और अपने अपलाइन को कहता है कि काम तो बहुत अच्छा है, मैं जरूर करूँगा, पर इस काम को शुरू करने में पैसा लगते हैं, वो मुझे घर जाकर अपने पिताजी से लेकर आना पड़ेगा। राम का अपलाइन राम से कहता है कि पैसे लाने के लिए जब घर जाओगे तो तुम्हारे पिताजी पूछेंगे तो क्या जवाब दोगे? इस बार राम कहता है कि फिर पर मुझे पैसे तो पिताजी से ही मिलेंगे। ये बोलकर राम अपने घर चला जाता है। और राम जब अपने घर पहुँचा तो अपने पिताजी से को बहुत खुश होकर बोलता है कि पिताजी, मैं रक्सौल जैसी शहर में एक जबरदस्त काम देखकर आया हूं, पर मुझे उस काम को शुरू करने के लिए दस से सोलह, पंद्रह से सोलह हजार रुपए जरूरत है। अगर आप दे दे तो मैं वहां जल्द ही जाकर काम शुरू कर लेता। तो उसके पिताजी पूछते हैं कि काम क्या है? तो राम कहते हैं कि राम काम के बारे में बताओ, बताने में मना कर देता है। तो पिताजी को कहते हैं कि जब तक तुम काम के बारे में बताओगे नहीं तब तक तुम्हें पैसे देने वाले या देने वाला नहीं हूं। तो राम कहता है कि मेरे अपलाइन का काम के बारे में बताने के लिए मना किया है। तो पिताजी बोलते हैं कि काम के बारे में बताओगे, बताओ और पैसे ले जाओ। मजबूर काम, मजबूरन काम के बारे में अपने पिताजी को बता देता है कि उस कंपनी में पंद्रह से सोलह हजार लगता है, लगकर चार से पांच महीने में सीडी से आरडी और उसके आरडी ही बनूंगा, महीने के तीस से चालीस हजार कमाऊंगा। तो उसके पिताजी बोले कि ऐसा कहें कहीं तो नहीं है कि राम बोला। तो राम बोला कि ये सच है पिताजी। तो राम के पिताजी कहते हैं कि ये जो मेरे बाल देख रहे हो ना बेटा, उन्हीं मैंने धूप, उन्हें मैंने धूप मैं खड़े होकर नहीं सफेद किए हैं। मेरे जीवन में ऐसी ऐसी कंपनी, कितनी कंपनियां आई और चली गई, आज तक तुमने कहीं सुना है कि कोई काम कम पैसे लगाकर ज्यादा पैसा कमाया हो? लॉन्ग ज्यादा पैसा लगाकर कम पैसा कमाते हैं। और राम के पिताजी राम को क्या कहते हैं, पैसे नहीं देते हैं और राम को नहीं शुरू कर पाता है। यानी जब पिताजी पैसा नहीं दिए तो राम ने काम शुरू नहीं कर पाया। पर जब जो गेस्ट आते हैं, जब सेमिनार बीसी पोजीशन को देखकर जब बाहर निकलते हैं तो वो कहते हैं कि काम तो ठीक है, पर पहले पापा से क्या कर लूं, बात कर लूं, फोन कर लूं। फोन के द्वारा अब बारी आती है, बात तो कर लिया पिताजी से, पिताजी को समझा नहीं पाया और पिताजी इस काम को करने से मना कर दिया। अब श्याम श्याम की पत्नी है, श्याम जी अपनी पत्नी को सेमिनार देखने के बाद जब बाहर निकलता है तो उसको भी अच्छा लगता है। अपलाइन को कहता है कि काम तो बहुत अच्छा है, खुश हूं। अपने अपलाइन को कहता है कि काम तो बहुत अच्छा है, मैं जरूर करूंगा, पर इस काम को शुरू करने में पैसा लगते हैं, वो मुझे घर जाकर अपने पैसे लाने, क्योंकि पैसे मेरी पत्नी के पास है, रखी है। श्याम का अपलाइन श्याम से सेम वही बात कहता है कि पैसे लाने जब घर जाओगे तो तुम्हारी पत्नी जब पूछेगी तो क्या जवाब दोगे? अपनी पत्नी कुछ बताना नहीं, कुछ भी नहीं समझ आ पाएंगे। श्याम ठीक कहकर अपने घर चला चल पड़ा। और श्याम जब अपने घर पहुंचे तो और अपने पहुंचते ही अपनी पत्नी को पत्नी से कहता है कि मैंने जो तुम्हें पैसे पंद्रह सोलह हजार रुपए रखने के लिए दिए थे वो पैसे मुझे जल्द से जल्द मुझे चाहिए। श्याम की पत्नी कहती है कि अभी अभी आए हैं और उल्टे पांव जाने की बात कर रहे हैं, कम से कम एक गिलास पानी तो पी लीजिए। श्याम कहता है नहीं, मेरे पास समय नहीं है, बस तुम जल्दी से पैसे लाकर दे दो, मुझे अभी जाना है और जाकर काम शुरू करना है। पत्नी मुझे नहीं, पत्नी बोलती है मुझे नहीं बताओगे कि काम क्या है? नहीं नहीं, मैं तुम्हें नहीं बता सकता। कि ठीक है आप बैठिए, मैं पैसा लेकर आती हूँ। श्याम की पत्नी रूम में जाती है और हाथ में एक गिलास पानी लेकर आती है और यह देखकर गुस्सा हो जाता है। पत्नी गुस्सा क्यों कर क्यों होते हो, आप पानी तो पीजिए, आपके पीने तक मैं पैसे ला दूंगी। जैसे ही श्याम पानी पीने लगता है तो उसकी पत्नी अपनी साड़ी का पल्लू उठाकर श्याम के सर को पोंछने लगती है और कहती है, पत्नी मैं आपकी अर्धांगिनी हूं, आपकी मुझे बताएंगे क्या काम क्या है? मतलब मैं आपकी धर्म पत्नी हूं, मैं कोई गैर तो नहीं हूं। श्याम कहता है नहीं बता सकता, याद कीजिए वो दिन जिन आप मेरे साथ मंडप में सात फेरे लिए थे और कसम खाए थे कि आप धरती पर बिना मुझसे राय लिए कुछ भी नहीं करेंगे, तो आज आप ऐसा कौन सा काम करने जा रहे हैं जो मुझे बताना नहीं चाह रहे हैं, बता नहीं सकते। श्याम से सुनकर भावनात्मक हो जाता है और अपनी पत्नी को बता देता है कि उस कंपनी में पंद्रह से सोलह हजार रुपए लगते हैं, चार से पांच महीने में सीडी से पीडी, ईडी, एसडी, आरडी बन जाएंगे। जैसे ही हम आरडी बनेंगे तीस से चालीस हजार कमाना शुरू कर देंगे। सुनकर श्याम की पत्नी कहती है, काम तो अच्छा लग रहा है, पर आप एक बात कीजिए कि आप तो कम पढ़े लिखे हैं, आपका जो दोस्त है मोहन बहुत पढ़ा लिखा है, उसको जाकर आप अपने काम के बारे में बताइए, अगर वो मान जाएगा तो मैं आपको पैसे दे दूंगी और आप करने के लिए चले जाना। और साथ में मेरा एक भाई भी है, वो भी पढ़ाई लिखाई कर रहा है, घर बैठा है, साथ में उसको भी ले जाइएगा। ये सुनकर श्याम अपने दोस्त मोहन के पास जाता है और अपने दोस्त को कहता है कि श्याम देख मोहन, मैं बहुत एक अच्छा काम अच्छा काम देख कर आया हूँ। अगर तुम मेरी पत्नी से कहते, कह दे कि काम बहुत अच्छा है तो वो मुझे पैसे दे देगी और मैं जाकर काम शुरू कर लूंगा। मोहन, कौन सा काम है मुझे भी बताओ, अगर अच्छा लगा तो मैं भी तुम्हारे साथ चला जाऊंगा। श्याम मोहन को काम के बारे में बता देता है तो मोहन कहता है कि मेरा काम, मेरा एक दोस्त सोहन है, इस काम को बारे में जाकर बताओ, वो तैयार हो गया तो मैं भी चलूंगा। श्याम सोहन के पास जाते ही रहता है और उधर मोहन सोहन को फोन करके सब कुछ बता देता है और कहता है, कह देता है कि उसकी बात को मानना नहीं। श्याम जैसे ही सोहन को बताता है, बताना शुरू करता है, वैसे ही सोहन श्याम से कहता है कि रुको रुको, कहीं तुम उस काम के बारे में तो बात नहीं कर रहे हो जिसमें कुछ पैसे लगते हैं, तीन महीने ट्रेनिंग लिए और लिए भी बोला है होगा, खाना रहना सब मुफ्त में देते हैं, लिए बोलो होगा। अरे भाई ये तो वही काम है जिस काम को करने के लिए छह महीने पहले मेरे चाचा का लड़का गणेश गया था और छह महीने तक उसने। तो दोस्तों मैं आपसे सलाहकार की बात कर रहा था, कहाँ पे बात छोड़ी थी, यहाँ पे।
छह महीने पहले मेरे चाचा का लड़का गणेश गया था और छह महीने तक उसमें उसने एक रुपया भी नहीं कमाया। एक देखिए अंदाजे कैसे बोल रहा है, कहाँ से कहाँ बात पहुँची, आप गौर से, मैं आपको आगे भी डिटेल समझाऊँगा। अभी मैं इनकी पूरी बात पढ़ लेता हूँ और आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कल ही तो गणेश उस काम को छोड़कर आया है। इस तरह श्याम को झूठ सच बोल काम करने से मना कर देता है। अब श्याम सबकी बात सुनकर घर जाता है और अपनी पत्नी को गोद में क्या करता है, उठाकर कहता है कि पत्नी हो तो तुम्हारी जैसी, तुमने मेरे पैसे डूबने से बचा लिए। इस प्रकार श्याम और मोहन दोनों ही इस काम को शुरू नहीं कर पाते हैं। अब आप हमें, हमको ये बताइए कि राम की पिताजी क्या इस कंपनी के डायरेक्टर थे? क्या इस श्याम की पत्नी कोई इस कंपनी की टीडी थी? क्या इस कंपनी के मोहन के दोस्त जीडी था या फिर कोई और कुछ था? इस, इस कंपनी का कोई, कोई बड़ा जोनल हेड या रीजनल हेड था? नहीं था दोस्तों, बिल्कुल नहीं था मेरे दोस्त, क्योंकि सही सलाह नहीं मिलने के कारण उन्हें आगे इस बिजनेस को करने का मौका नहीं मिला। अगर कोई फिल्म को बनने में दो या से चार साल लगता है, कितना? दो से तीन चार साल लगता है फिल्म को बनने में, और जब वही फिल्म सिनेमा घर में लगता है तो आप उस फिल्म को कितने घंटे में देखते हैं? दो या ढाई घंटे में देखकर अपने घर क्या करते हैं, आ जाते हैं दोस्तों। सिर्फ मात्र दो ढाई घंटे में, तीन साल की मूवी दो ढाई घंटे में आप घर देख के आ जाते हैं। आपका कोई दोस्त रास्ते में मिल जाता है और वो आपसे पूछता है, क्या पूछता है, आप कहाँ से आ रहे हो? आप बड़े खुश होकर जवाब देते हैं कि मैं क्या बताएँ, मैं क्या बताएँ यार, मैं बहुत जबरदस्त फिल्म देखकर आ रहा हूँ। तो फिर आपका दोस्त आपसे पूछता है कि मुझे भी बताओ फिल्म में क्या कहानी थी, और आप उसको पूरी फिल्म दो से पाँच मिनट में सुना देते हैं। क्या आपका दोस्त पूरी फिल्म में समझ जाएगा? पूरी फिल्म, जबकि आपने उसके पूरी तीन घंटे के समय देख देखकर पैसे देकर फ़िल्म को देखे होंगे। आपके दोस्त पूरी फ़िल्म समझने के लिए फ़िल्म को देखनी पड़ेगी। तीन घंटा समय देकर ठीक उसी प्रकार से अपने काम के बारे में किसी को बताने से अच्छा उसको सेमिनार दिखाओ, प्रेजेंटेशन दिखाना पड़ेगा। मेरे कहने का मतलब यह है मेरे दोस्त, सलाह आप उन्हीं से लीजिए जिनको इस काम के बारे में जानकारी है। अगर जानकारी नहीं है, आप उनको इसके बारे में सलाह मत दीजिए। हम आपको सलाह, डायरेक्टर से सलाह लेनी पड़ेगी। उसके जगह पर आप अगर हलवाई से पूछेंगे तो वहीं बताएँगे कि वो जानता है, होगा कि बोलिएगा कि अगर, अरे भाई डॉक्टर बनने में बहुत पढ़ाई और पैसा चाहिए, मान लो कि तुम पढ़ाई की डिग्री ले हो, क्या लियो डिग्री ले ली हो, पैसा चाहिए, मान लो तुम्हारी पढ़ाई डिग्री की मुकम्मल हो गई, तुमको पैसे कमाने के लिए क्लिनिक खोलना पड़ेगा, फिर तुम पैसे नहीं कमा सकते। जब तक तुम्हारी क्लिनिक में बीमार मरीज़ लोग नहीं आएँगे, चलो बीमार या भी गया और गलती से अगर गलत सुई इंजेक्शन लग जाएगा तो तुम्हारी ज़िंदगी भर की मेहनत और पैसा सब खत्म और तुम जेल में रह चले जाओगे। एक हलवाई डॉक्टर बनने की सलाह नहीं दे सकता है दोस्तों। एक डॉक्टर बनने की सलाह डॉक्टर ही दे सकता है, एक बिजनेसमैन बनने की सलाह एक बिजनेसमैन ही दे सकता है और डायरेक्ट सेलिंग में कामयाब होने के लिए एक डायरेक्ट सेलर ही आपको सलाह दे सकता है। इससे अच्छा है कि तुम मेरे पास रोज सुबह आना और तुम जलेबी और समोसा बनाना सिखा दूँगा। रोज के रोज तुम कमा, पाँच सौ रुपये कमा सकते हो। उस हलवाई को ये नहीं पता कि अगर समोसा बनाते समय गरम गरम तेल आँखों में, चेहरे में पड़ गया तो क्या डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? अगर आपको इंजीनियर बनना है तो आपको इंजीनियर से सलाह लेना पड़ेगा। ठीक उसी प्रकार से आपको अगर इसी कंपनी से सफल होना है तो उन सबसे सलाह लेना पड़ेगा जो इस कंपनी में सफल हुए हैं, क्योंकि आपका आरडी, आपका एलडीडी, आपका जेडी वही बना सकते हैं जो खुद बने हुए हैं दोस्तों।
जो बना ही नहीं वो दूसरों को क्या बना सकता है। मैं आपको ये बताना चाहूँ, चाहता हूँ मेरे दोस्त, क्योंकि आप सलाह उसी से लीजिए जिसको काम के बारे में जानकारी हो, उससे कभी भी सलाह नहीं लीजिए जिनको जानकारी ना हो, तभी आपको सफल होंगे दोस्तों, तभी इस बिजनेस में आप कामयाब होंगे। सलाह देने वाले बहुत लोग मिलेंगे, बहुत लोग आपको सलाह देंगे, आप कभी भी उनकी सलाह पे मत जाइए दोस्तों। अब मैं यहाँ बात कर रहा हूँ छह डायरेक्ट ज्वाइनिंग वाले लोग। कौन? छह डायरेक्ट। सलाह आपने समझ गया कि सलाह कितना इंपॉर्टेंट होता है, खामोखा कितना इंपॉर्टेंट होता है। देखा आपने खामोखा कैसे लोग होते हैं, सलाहकार लोग कैसे होते हैं। सलाह सही लेना बहुत इंपॉर्टेंट है जीवन में। आज अगर मैं सलाह लूं किसी और से, मुझे बिजनेस करना है तो सलाह मुझे नौकरी वाला नहीं दे सकता है, नौकरी वाला नौकरी करना है तो बिजनेसमैन सलाह नहीं दे सकता है। हमें अगर खेती बाड़ी करना है तो हमें कोई, हमें बिल्डिंग बनाने वाला खेती बाड़ी के बारे में नॉलेज नहीं दे सकता है। इसलिए डायरेक्ट सेलिंग में अगर कामयाब होना है तो डायरेक्ट सेलर के लोगों से ही, यानी आरडी और डीडी जीडी से ही सलाह लेना पड़ेगा। छह डायरेक्ट ज्वाइनिंग वाले कौन लोग हैं जो काम को देखने, यानी कि सेमिनार बीसी प्रेसिडेंट देखने के बाद वो बिना किसी से सलाह लिए राय मशवरा किए काम को शुरू करता है, वो ही छह डायरेक्ट ज्वाइनिंग कहलाता है दोस्तों। जो खुद अपने ऊपर निर्भर है, सेल्फ डिपेंड होता है कि दूसरे बारे, दूसरे पर वो अपना डिसीजन खुद नहीं लेता है दोस्तों, डिसीजन अपना खुद लेता है। जैसे आप लोग हैं, आप लोगों ने अपना डिसीजन खुद लिया है, इसलिए आप गैलवे बिजनेस के अंदर हैं। शायद अगर किसी और से सलाह लिए होते, किसी दोस्त से, किसी यार से, किसी और लोगों से, तो शायद आप गैलवे बिजनेस में ना होते। अब देखिए, खामोखा सलाहकार और डायरेक्ट यानी डिसीजन, डायरेक्ट ज्वाइनिंग वाले। अब आ जाता है दोस्तों मौका। जीवन में हर किसी को मौके मिलते तो हैं, मगर अच्छे मौके नहीं मिलते हैं। अब अच्छे मौके होना बहुत जीवन में बहुत जरूरी है। किसी भी इंसान को जीवन में अचानक से आने वाले मौका, इसका कोई रंग रूप नहीं होता है दोस्तों। क्या नहीं होता है? मौके का कोई रंग रूप नहीं होता है, आकार कुछ भी नहीं होता है। स्टोरी क्या है? गरीब लकड़हारा की जिसकी माँ अंधी बे औलाद बहुत ही गरीब होता है, उस पुजारी जिसको तीन मौके मिलते हैं। अब मैं, मैं आपको स्टोरी के माध्यम से थोड़ा सा यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ तो स्टोरी बहुत ज्यादा है, बहुत सारी स्टोरी। मैं उस तीन पुजारी की जिसको तीन मौके मिले, मैं इस कहानी को नंबर दो वाली कहानी को बताता हूँ।
एक गाँव में एक पुजारी था, बहुत दिनों से पूजा पाठ करता था उस मंदिर में, और अचानक उस मौके, उस गाँव में पानी आ रहा था। गाँव के लोगों ने कहा कि पंडित जी यहाँ से चलिए, गाँव में पानी आने वाला है। पंडित जी कहता है कि नहीं, मैं जाने वाला नहीं हूँ। गाँव वाले लोग चले जाते हैं ऊंचाई की ओर और पंडित जी नहीं जाते हैं। फिर नाव में कुछ लोग सरकार के बचाव कारी लोग जो बचाते हैं, लोगों की मदद करते हैं, नाव से आता है और कहता है कि पंडित जी मंदिर खाली कीजिए, यहाँ से चलिए, गाँव में पानी आ चुका है और कुछ देर के बाद पानी और बढ़ने वाला है, आप डूब जाएँगे, मर जाएँगे। बोला नहीं, मैं नहीं जाने वाला हूँ, मेरा भगवान मुझे खुद बचाने आएगा। और वो लोग चले जाते हैं। फिर दोस्तों लास्ट में हेलीकॉप्टर से कुछ लोग आते हैं और कहते हैं पंडित जी रस्सी पकड़ लीजिए और आप इस रस्सी के माध्यम से ऊपर आ जाइए, बच जाएँगे क्योंकि पानी बहुत ज्यादा खतरे से बाहर है और आप मर जाएँगे। और दोस्तों पंडित जी बात नहीं मानते हैं, वो पुजारी बात को नहीं मानते हैं और वो मर जाते हैं दोस्तों। और वो जब ऊपर जाते हैं भगवान के पास, यानी ऊपर वाले के पास जब पहुँचता है उसकी आत्मा, सवाल करता है ऊपर वाले से, हे ऊपर वाले, मैंने पूरी जिंदगी आपके सेवा करने में लगा दी और हमें कैसे आपने मार दिया। बोला पुजारी जी मैंने आपको मारा नहीं, आप खुद मरे। बोला कैसे? बोला मैंने आपको बचाने के लिए तीन रूप में आया, मगर आपने मेरे को पहचान नहीं पाया और आप खुद अपनी मनमानी से मरे हैं। तो दोस्तों मौके जीवन में आपको बार-बार तो आते हैं कुछ कर गुजरने का, लाइफ में कुछ बड़ा करने का, बट अगर आप नहीं पहचाने, वो मौके अगर आप आके हाथ से निकल गए तो दोस्तों आपको जीवन भर फिर पछताने के अलावा फिर कोई विकल्प नहीं रहेगा। काश रह जाएगा, काश मैं समझ गया होता, काश गैलवे में काम कर लिया होता, काश गैलवे में कंपनी में फ्यूचर को देखते हुए अगर काम किया होता तो आज मेरी भविष्य अच्छी होती। फिर उस टाइम काश काश रह जाएगा। ये कहानी आपने सुना होगा, भिखारी की पुल को आँख बंद करके पास करता है। एक भिखारी था और वो भीख मांगने का काम करता था। और एक बार की बात है, शंकर और पार्वती जी दोनों मिलकर के कहीं पर घूम रहे थे और पार्वती जी ने बोला कि इस भिखारी को आप अमीर बना दीजिए। शंकर जी बोले कि नहीं, ये भिखारी को मैं अमीर तो बनाना चाहता हूं मगर ये बनना नहीं चाहता है।
बोला, कैसे? बोला, देखना चाहती हो? बोला हाँ। अब वो भिखारी एक दिन एक गाँव भीख मांगने जा रहा था, एक पुल पार करके। तो पुल से जब उस पार से आ रहा था, पुल पार करके जब गया, भीख मांगा और शाम को जब लौटा तो पुल में सोने की गठरी रख दिया। कौन? शंकर जी। और जब पुल के पास आया तो उन्होंने दिमाग लगाया कि आज मेरी आँखों में रोशनी है, अगर मैं बंद करके आज ट्राई करके देखता हूँ कि आँख बंद करके मैं पहुँच पाता हूँ कि नहीं पाता हूँ। अगर पहुँच गया तो मैं ये सोचूँगा कि आँख की रोशनी चली भी गई तो मैं पुल पार कर सकता। तो दोस्तों, उस दिन वो भिखारी आँख बंद कर लेता है और पुल को पार करके खुशी मनाता है। फिर शंकर जी पार्वती जी से बोलते हैं कि देखिए लिया आपने कि इसको मैं अमीर तो बनाना चाहता हूँ, मगर ये अमीर बनना नहीं चाहता है, तो ये भिखारी ही रहना चाहता है। मौके इसे मिलते हैं, ये मौके गंवा देते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ही बड़ी सारी कहानियाँ हैं। फूल तोड़ने में, बगीचे में जाने वाला व्यक्ति, बंदर बंदनिया और आकाशवाणी की कहानी, जो बंदर, बड़े सारे बंदर रहते हैं, वहाँ पर एक गुरुजी आते हैं पेड़ में और ऊपर में बंदर बैठा रहता है और बंदर सवाल, बंदर उनको नफरत करता है उनसे, गुरुजी से। गुरुजी कहता है क्यों नफरत करते हो मेरे से? बोला नहीं, मुझे मुझे नफरत इस बात पर है कि ऊपर वाले ने मुझे बंदर बना दिया और आपको इंसान बना दिया। उस वक्त एक आवाज आती है आकाशवाणी की कि आप इस तालाब में, एक तालाब रहता है उस पेड़ के किनारे, कि इस तालाब में कूद जाओगे तो आप इंसान बन जाओगे। तो उसमें एक बंदनिया जो थी तालाब में कूद जाती है और उसके बाद बाकी बंदर बंदनिया हंसने लगती है कि अच्छा हुआ कि हम लोग नहीं कूदे, अगर कूद जाते तो मर जाते। और कुछ देर के बाद वो बंदनिया एक इंसान बन करके निकलती है बाहर और बाद में उसको देख के बड़े सारे बंदर बंदनिया कूद तो जाती है, कूद तो नहीं बनता है, है। समझ रहे हैं, कोई इंसान नहीं बनता है। फिर बाद में क्या होता है, वो बंदनिया फिर उससे राजकुमार एक पंडित रहता है, राजकुमार एक रहता है पंडित के साथ और उनसे शादी कर लेता है। फिर उनसे पूछता है कि आप इतना जल्दी डिसीजन कैसे लिए? फिर उन्होंने बताया कि जीवन में गुरुजी बार बार मौके नहीं मिलते हैं। तो मैं आपसे कहूँगा, जीवन में आपको एक बहुत बड़ा मौका मिला है, आप इसको गमाइएगा नहीं, कभी भी इसको आप छोड़ने की बात मत करना। जीवन में कभी भी अगर आप लाइफ में चाहते हैं कि मैं कभी गरीब ना रहूँ, तो दोस्तों मौके को पहचान के काम करना। अब आ जाता है विश्वास। क्या आता है मौके के बाद? विश्वास।
विश्वास अटूट होना होता है या होना चाहिए। जैसे लड़का लड़की एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं और दोनों ही एक दूसरे के लिए मर मिटने के कस्में खाते हैं तथा अपने माँ बाप, रिश्तेदार, गाँव, समाज ठुकरा कर भाग जाते हैं, तैयार हो जाते हैं। वही लड़की माँ बाप कहते हैं, माँ बाप कहने पर उस लड़की को छोड़ दूसरे की जगह यानी दूसरे लड़के से शादी कर लेता है, लेती है। उन्हें धैर्य नहीं रखता है। उससे पता चलता है कि दोनों के प्यार पर आधा अधूरा विश्वास था। उसी प्रकार जो व्यक्ति अपनी छोटी सी विश्वास पर अपनी कंपनी में काम करने को तैयार हो जाते हैं और उनमें धैर्य रहता है, वो व्यक्ति सफल नहीं होते हैं और बीच में ही हार मान लेते हैं, पर वो व्यक्ति अपने घर, गाँव, समाज में नंबर वन बन जाते हैं और एक नमूना साबित हो जाते हैं। समझ रहे हैं? जैसे दोस्तों स्टोरी क्या है, कहानी क्या है, उस कहानी को समझिए। साधु और उनके दस शिष्य। विश्वास देखिए। मैं इस कहानी को सुनाता हूँ, गौर से सुनना, क्योंकि दोस्तों ये क्लास ही आपका ऐसा है जो आपको आपकी अंदर की आत्मा को जगा देगी। एक साधु था और दस उनके शिष्य थे। साधु बूढ़ा हो जाता है, अब उसे लगता है कि मैं इस दुनिया को छोड़ने वाला हूँ, तो उस शिष्य को बुलाता है और कहता है, मेरी गड्डी, मेरी गद्दी जो है मेरे जाने के बाद ये संभालेगा। तो बाकी नौ जो शिष्य थे वो दोस्तों एक सवाल करते हैं कि गुरुजी क्या हम उस काबिल नहीं है? क्या गुरुजी हम उस काबिल नहीं है जो आपकी गद्दी में बैठ सकते हैं? ये आखिर क्यों? जिसको आपने नसीहत किया, वसीयत किया कि यही बैठ सकता है, हम क्यों नहीं बैठ सकते हैं? बोला जानना चाहते हो? बोला हाँ। ठीक है। सभी को बोला कि जाओ एक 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 मुर्गा जैसे जानवर लेके आओ और साथ में एक चाकू ले आना। मुर्गा सभी ने जिंदा जिंदा मुर्गा एक लेके आया पंडित जी के पास। सभी लोग मुर्गा जानवर लेके आए और बोला एक चाकू भी ले आओ। चाकू ले आता है और बोलता जाओ इसको जबा करके लाओ और ऐसी जगह जाके जबा करना जहाँ पर कोई देख ना पाए। क्या ना कर पाए? कोई देख ना पाए। और सभी लोग जाता है, कोई घर में, कोई खेत में, कोई जंगल में, कोई पहाड़ में, कोई कहीं, कोई कहीं जाकर के छिप छिप करके को जबह कर देता है दोस्तों। मगर एक बंदा जबह नहीं करता है। वो जबह क्यों नहीं करता है? उससे सवाल कहता है कि सब लोगों ने छिप छिप करके जबह कर लिया, आप बताइए आपने क्यों नहीं जबह किया? बोला गुरुजी मैंने कोई ऐसी जगह नहीं देख पाया, मुझे कोई ऐसी जगह ना मिली जहां पर मैं इसे जबह कर सकता हूं। बोला इतनी बड़ी दुनिया है, कहीं तुम्हें खाली जगह नहीं मिली? बोला गुरुजी जहां भी देख रहा था, जहां भी जा रहा था, वहां मुझे भगवान दिख रहा था कि भगवान तो देख रहा है, कोई इंसान नहीं देख रहा है, कोई जानवर नहीं देख रहा है, कोई दरिंदा परिंदा कीड़ा मकोड़ा तो नहीं देख रहा है, मगर भगवान तो देख रहा है, इसलिए मैंने जबह नहीं कर पाया गुरुजी। बोला बाकी नौ लोगों से गुरुजी ने कहा कि समझ पाया आपने, क्या आप समझ पाए कि ये हमारी गद्दी का क्यों हकदार है? नौ लोगों ने कहा बिल्कुल गुरुजी, यही आपके गद्दी का हकदार है, हम लोग नहीं है। ये क्या है दोस्तों? एक विश्वास है। किस चीज के प्रति? भगवान के प्रति। गुरु की सिखाई हुई पर बात पर विश्वास है दोस्तों। साधु की सिखाई हुई बात पर उसे इतना विश्वास है, भगवान की ऊपर इतना विश्वास है कि उसे हर जगह पर उसे उसका भगवान दिख जाता है। ये विश्वास ही है इंसान को जो महान बनाता है दोस्तों। विश्वास ही है कि बंदर बंदनिया की जो कहानी आपने सुना, विश्वास के आधार पर ही खुदा वो बंदनिया खुद ही और इंसान बन गई। ये विश्वास था आकाशवाणी पर। डॉक्टर की जिसकी माँ कैंसर से मर जाती है, वो इस विश्वास से डॉक्टर बनता है कि अब मैं किसी की माँ को मरने नहीं दूंगा। एक विश्वासी तो था, ऐसा डॉक्टर बनूंगा किसी की माँ को कैंसर से मरने नहीं दूंगा। कछुआ और बगुला की कहानी वैसी ही सेम है दोस्तों। स्टोरी बहुत सारी है, बट आपके ऊपर, आपको अपनी कंपनी के ऊपर, अपनी ट्रेनिंग के ऊपर, अपने सीनियर के ऊपर, अपने प्लान के ऊपर, अपने प्रोडक्ट के ऊपर, अपने सिस्टम के ऊपर आपको क्या रखना है? विश्वास रखना है दोस्तों। विश्वास जता के रखना है। विश्वास ही आपको कामयाब बनाएगा। अब आ जाता है उसके बाद सोच। क्या आता है? सोच। सोच में बहुत बड़ी ताकत होती है। हम जो सोचते हैं वही हमारे जीवन में घटता है दोस्तों। ताजमहल पहले शाहजहां के सोच में बना था, इसलिए शाहजहां ताजमहल बनाया पाया था। अगर पहले सोच में ना बना होता तो जीवन में कभी ताजमहल ना बनता दोस्तों। हम इस कंपनी में आए हैं तो हमें कुछ बहुत बड़ा सोचना है और अपने गांव, समाज और घर में अपने आप को साबित करना है कि अपना घर बहुत बड़ा बनाना है और बड़ा गाड़ी लेना है, बड़ा पैसा कमाना है। ये आपको सोचना है दोस्तों, और यही सोच आपको कामयाब बनाएगा।
आप बड़े सपने देखिए, सपने का कोई साइज नहीं होता है दोस्तों कि दो किलो का, दस किलो का, पचास किलो का या एक कुंटल का सपना होना चाहिए, ऐसा कोई बात नहीं है। सपने का कोई साइज नहीं होता है, सपना कोई छोटा बड़ा, छोटा साइज या बड़ा साइज का नहीं होता है। आप सपना देखो बड़ा साइज का, बड़ा से बड़ा सपना देखो, घर बनाना, गाड़ी लेना, विदेश घूमना, अनलिमिटेड पैसा कमाना, ये सपने देखो। एक दिन आप जरूर उस सपने तक पहुंचोगे। अपनी सोच को बड़ा कर लो, जहाज में घूमना है ऐसा सोच रखो, पल में जाना पल में आना, ऐसी सोच में रखो कि दिल्ली जाना मेरे लिए ऐसा हो जैसे हम मार्केट जाते हैं या रिश्तेदार के यहाँ जाते हैं, सुबह जाते हैं शाम को लौट आते हैं, शाम में जाते हैं तो अगले दिन सुबह लौट आते हैं। ऐसी जिंदगी मुझे बनाना है कि दिल्ली मुंबई कभी भी जाना हो तो यूं जाएं यूं आए। सोच को बड़ा कीजिए। पैरामीटर, पैरामीटर बहुत ही खराब चीज है, ये हमारी जिंदगी को आगे बढ़ने नहीं देता है, सोचने की क्षमता को बांध देता है। पैरामीटर कहलाता है दोस्तों, यानी हमारी सोचने की जो क्षमता है वो हमारी पैरामीटर आगे नहीं सोचने देता है, हमारी सोच को तोड़ देता है, हमारी सोच को रोक देता है। ये पैरामीटर इतनी डेंजर चीज है। जैसे वायरस मोबाइल को चलने नहीं देता है, मोबाइल के अंदर वायरस हो जाए तो मोबाइल हैंग करने लगता है, स्क्रीन बराबर काम नहीं करता है। ऐसी पैरामीटर है दोस्तों। अपने सोचने की क्षमता खोल कर रखना। और जब हम पांच साल के होते हैं तो जब हम अपने परिवार के साथ अपने छत पर बैठे रहते हैं और उस समय हमारे ऊपर आकाश में हवाई जहाज पास करता है और हमारी नजर उस जहाज पर पड़ता है तो हमारे मुंह से निकल जाता है कि माँ हवाई जहाज, तो माँ हमसे कहती है कि उस पर ध्यान मत दो, से बड़े-बड़े यानी कि अमीर लोग बैठते हैं। इसे ये तो होता है कि हमारी माँ हमें डांट कर हमारी सोच को वहीं बांध देती है कि हम उस हवाई जहाज पर नहीं बैठ सकते क्योंकि हम पैसे वाले लोग नहीं है, हम बहुत गरीब लोग हैं। उस पर बड़े-बड़े और पैसे वाले लोग बैठते हैं। बल्कि उसके जगह हमारी माँ ये कहती कि तुम भी बड़े होकर अच्छे से पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बनना और उस हवाई जहाज पर बैठना, तो शायद हमारी सोच कभी कहीं और बड़ी होती, बट हमारी सोच को बांध दिया जाता है।
हम गरीब में, हम जब छोटे होते हैं तो हमारी सोच अक्सर देखे होंगे, बच्चे सोचते हैं डॉक्टर बनूँगा, इंजीनियर बनूँगा, साइंटिस्ट बनूँगा, हम बड़े होकर के ये बनूँगा वो बनूँगा, और जैसे ही बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता है उसकी पैरामीटर को बाँध दिया जाता है। देखे होंगे गाँव समाज में, आप भी किसी बच्चे से पूछे क्या बनना चाहते हो, बोलेगा डॉक्टर। और बड़ा होके क्या बनता है, अरे हम गरीब आदमी कहाँ बन सकते हैं, पढ़ लें तो बहुत बड़ी बात है। इसलिए हमारी पैरामीटर बाँध जाती है दोस्तों। आइए आप नजरिया की बात करते हैं। किसकी? नजरिया। ये बहुत ही खराब चीज होती है जो हम देखते हैं कि वो कोई और नहीं देखता है, देखते हैं कि वो हम नहीं देखते हैं। नजरिया ऐसा है कि हमारे सोच को भी गंदा और अच्छा कर देता है। एक फिल्म है एक ही रास्ता, उस फिल्म में अमिताभ बच्चन का जो कि अपने बेटे को अपनी हथेली पर नो लिख कर दिखाता है, पर उसके बेटे को छह नजर आता है, क्योंकि अमिताभ का बेटा ठीक उसका उल्टा खड़ा रहता है। तो अमिताभ अपने बेटे को कहता है कि मैं जहाँ खड़ा हूँ वहाँ से ये नो दिखता है जो सही है, और तुम जहाँ खड़े हो वहाँ से ये छह दिखता है जो सही है। हम दोनों अपनी अपनी जगह पर ठीक है, पर हम दोनों कह देते हैं कि नजरिया अलग अलग है दोस्तों। क्या है? नजरिया अलग अलग है। तो नजरिया की सबसे बड़ी बात होती है, आप अच्छे नजर से इस कंपनी को देखेंगे, अच्छी सोच के साथ देखेंगे, तो यहाँ पर आपको सब कुछ वो दिखेगा जो आप जीवन में पाना चाहते हैं। अगर आप गलत नजर से देखेंगे तो आपको यहाँ कुछ भी नहीं दिखेगा, आपको लगेगा कि मैं यहाँ समय बर्बाद कर रहा हूँ। यह है गलत नजर। अच्छा नजर जहाँ पर आपको हर कुछ दिखेगा, गाड़ी, घर, बंगला, नौकर चाकर, देश विदेश, सब कुछ दिखेगा दोस्तों। ठीक है। अब दो, जिस प्रकार भगवान ने एक इंसान का तीन रूप बनाकर भेजा है, जैसे बचपन, जवानी, बुढ़ापा, हर इंसान का ये दौर होता है दोस्तों। ठीक उसी प्रकार से इंडिया में कोई भी कंपनी आती है तो उसकी कंपनी भी तीन दौर से गुजरती है। जैसे इंडियल फेज, शुरुआती का दौर, इनिशियल फेज, शुरुआती का दौर, फेमस, प्रसिद्धि का दौर, और कंपटीशन फेज यानी प्रतियोगिता का दौर।
कहानी रेलगाड़ी, काला भूत, गैस सिलेंडर, बम का गोला, कंप्यूटर इत्यादि। यानी दोस्तों रेलगाड़ी क्या था? काला भूत था उस दौर में। बट आज रेलगाड़ी आज सबसे ज्यादा लोगों की नीड जरूरत हो गया इस सवारी का। गैस सिलेंडर हर घर की जरूरत हो गया दोस्तों, जो बम का गोला था। कंप्यूटर हर घर की जरूरत हो गया, जो आज पहले बेरोजगार की मशीन कहा था, आज रोजगार की मशीन कहा जाता है। तो ये सब दौड़ दौड़ की बात है। आज हमारी डायरेक्ट सेलिंग, यकीन मानिए, मैं आज एक लड़के से बात कर रहा था बंगाल के, उन्होंने बताया कि सर गैलवे बिजनेस इसको कोई टक्कर नहीं दे सकता है, ये भविष्य में कभी रुकने वाला बिजनेस नहीं है। हमने बोला भाई ये बात आज आप कह रहे हो, मैं तो पिछले तेरह साल से ये चीज समझ रहा हूं कि ये कंपनी को कोई दुनिया की कंपनी टक्कर नहीं दे सकता है किसी मामले में भी नहीं। और हम जब विदेश में जाएंगे तो भी हम दुनिया को ये साबित कर देंगे हमसे बेहतर कोई नहीं। इनकम, कमाई, इनकम का दो प्रकार के होते हैं दोस्तों। लीनियर इनकम अपने समय को बेचकर कमाते हैं, जैसे one plus one two, two plus two four, three plus three six, four plus four eight और फाइव प्लस फाइव क्या है टेन। अब वो तो आपने लीनियर इनकम देखा जो अपने समय को बेचकर पैसा कमाते हैं। लेवरेज इनकम किसे कहते हैं? अपने समय को दूसरे के समय के साथ मल्टीपल गुण करके कमाते हैं, गणना करके कमाते हैं। जैसे one into one one, two into two four और three into three nine, four into four sixteen और five into five twenty five. ये हमारे यहाँ लेवरेज इनकम कमाते हैं दोस्तों। ये इनकम आप हमारे यहाँ बिजनेस में आप आए हैं और यही आप सिक्स इंटू सिक्स जाएंगे तो फिर ये कहाँ जाएगा, नाइन इंटू नाइन जब जाएंगे, टेन इंटू टेन जाएंगे तो ये हंड्रेड में बदलता हुआ नजर आएगा। ये हमारे बिजनेस की सबसे बड़ी खासियत है कि आप यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं ना कि प्लस करते हैं दोस्तों। और महंगाई आप सभी को पता है कि जब 1920 में एक रुपया कमाता था अच्छी जिंदगी जीता था, 2000 के दशक में जो 10,000 कमाता था अच्छी जिंदगी जीता था, 2015 में 50,000, 2020 में 1 लाख। आज के दौर में 2020 का दौर चल रहा है, 2020 का दौर चल रहा है दोस्तों। आप सभी को पता है कि इस दौर में जो लोग 1 लाख महीने का कमा रहा है वही अच्छी जिंदगी, बेहतर जिंदगी जी पा रहा है। वही लोग अच्छी जिंदगी आज परिवार के साथ खुश है। और आप सभी लोग 4 महीना, 6 महीना, साल भर अगर मेहनत करेंगे तो इस इनकम का हकदार बन जाएंगे दोस्तों, इस इनकम के काबिल बन जाएंगे और आसानी से इस इनकम को कर पाएंगे। इंसान का रेशियो क्या होता है?
यानी एक से बीस साल की उम्र तक क्या करता है? मौज, मौका, मौज मस्ती। और बीस से चालीस साल यानी आदमी बैल के तरह मेहनत करता है। और चालीस से साठ साल तक कुत्ते की तरह भाग दौड़ करता रहता है। और साठ से अस्सी साल के बीच में उल्लू की तरह इंसान टकटकाकी लगा के घर में बैठा रहता है। बस परिवार का इंतजार करता रहता है कि कुछ खिला दे, और उसके पास इतनी शक्ति नहीं रहती है कि वो मेहनत कर सके, वो काम कर सके, वो कुछ कर सके और वो ज्यादा कुछ मेहनत कर सके। इसलिए हमें जिंदगी में ऐसा नहीं करना है, हमें बेहतर जिंदगी जीना है और कामयाब बनना है दोस्तों। अपने जीवन को सक्सेस बनाना है, अपने जीवन को कामयाब बनाना है, अपने जीवन को अपने हमेशा एक मौका दे आपके जीवन में, मगर अच्छे मौके आपको बहुत कम मिलेंगे। कंपनियां तो बहुत मिलेगी, मगर अच्छी कंपनियां आपको बहुत कम मिलेगी। अपलाइन तो बहुत मिलेंगे, अच्छे अपलाइन कम मिलेंगे। ट्रेनिंग तो बहुत मिलेगी आपको, अच्छी ट्रेनिंग बहुत कम मिलेगी। गुरु तो बहुत मिलेंगे, अच्छे गुरु कम मिलेंगे। तो ऐसे ही आप एक अच्छी कंपनी, अच्छी ट्रेनिंग, अच्छे अपलाइन, अच्छे लीडर के साथ आप लगे रहिए, डटे रहिए दोस्तों, करते रहिए, क्योंकि यही हमारा गैलवे का सिद्धांत है कि लोग कभी भी कामयाब किसी कारण से ना हो कि ट्रेनिंग की वजह से फेल हो गया, इस अपलाइन की वजह से फेल हो गया। यहाँ अपलाइन आपका डायरेक्ट कौन कंपनी बन चुका है। आज जिस ट्रेनिंग को आप ले रहे हैं, इस ट्रेनिंग का कोई आप पैसा नहीं दे रहे, कंपनी के थ्रू से ये ट्रेनिंग आपको मिल रही है। ये ट्रेनिंग आपको अपलाइन के थ्रू से मिल रहा है और ये अपलाइन कौन है? कंपनी बन चुका है आपका अपलाइन। आज आपका अपलाइन कोई और नहीं है, आज आपका अपलाइन आपकी कंपनी है दोस्तों। इस सिस्टम को जो देख रहे हैं वही आपका अपलाइन है, वही आपके प्रति दिन रात सोच रहे हैं। ऐसी कोई भी भारत की कोई भी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी में इस सिस्टम नहीं है कि इस तरह से हर नीचे से नीचे डिस्ट्रीब्यूटर को ट्रेनिंग दी जाए। डायरेक्टली बिल्कुल बड़े बड़े अपलाइन से, बड़े बड़े लीडर से आपको इस तरह की ट्रेनिंग मिले। आप ट्रेनिंग लेते हैं, आपको आपके जगह पे जहां भी सेंटर होता है वहां पर आपको ट्रेनिंग मिलता है। किसके माध्यम से? ईडी, एसडी, आरडी के माध्यम से। और यहाँ पर जितने भी लोग आते हैं सब बड़े बड़े लीडर आते हैं, डीडी, जीडी और कंपनी के जोनल हेड, रीजनल हेड, बड़े बड़े लोग आपको सिखाने के लिए आते हैं और वो सभी सक्सेसफुल लीडर आते हैं, कामयाब लीडर आते हैं, जिसको 10 साल, 5 साल, 12 साल, 15 साल हो चुका है, वो अपनी एक्सपीरियंस को यहाँ शेयर करते हैं। तो दोस्तों आप अपनी ट्रेनिंग के माध्यम से अपने आगे बिजनेस को बढ़ाइए। लोगों की बातों में मत आइए, लोगों के बहकाव में मत आइए, लोगों के कहने पर मत आइए, लोग बहुत कुछ बताएंगे, प्रेजेंट में फ्यूचर दिखाएंगे। आप इस बिजनेस से जुड़े रहिए, लगे रहिए, डटे रहिए, करते रहिए दोस्तों, और जीवन में कर दिखाइए कुछ ऐसा जो दुनिया करना चाहे आपके जैसा। धन्यवाद, थैंक यू सो मच। फिर मिलेंगे फिर कभी किसी और ट्रेनिंग के साथ। लगे रहिए, डटे रहिए, करते रहिए। धन्यवाद, थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय गैलवे सर, जय गैलवे।